जय श्री राधे मित्रों, आज आप दर्शन कर रहे हैं ठाकुर जी के लिए प्रसाद यानी भोजन बनाया जा रहा है और वो भी चूल्हे पर।
और प्रसाद में बन रहा है आलू मटर की सब्जी और रोटी। तो ये जो है ना बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट भोजन होने वाला है। जब भी मन करता है छत पर आकर इसी तरह से चूल्हा रखती हूँ और खाना बनाना जो है ना शुरू कर देती हूँ, यानी भोजन बनाना जो है ना शुरू कर देती हूँ। तो चलिए,
अब आप आप पूछोगे कि जो स्वादिष्ट कैसे होने वाला है, तो स्वादिष्ट इसलिए होने वाला है क्योंकि जब ठाकुर जी का जो भोग लग जाता है जिस चीज़ का भी, तो वो कैसी भी हो, उसमें चाहे नमक ज़्यादा हो चाहे मिर्ची ज़्यादा हो, लेकिन अगर ठाकुर जी का भोग लग जाता है ना तो वो बहुत ही स्वादिष्ट हो जाता है। अगर आपने कभी भी किसी भी आश्रम में जा कर के अगर प्रसाद प्रसाद जो है ठाकुर जी का पाया हो, खाया हो, तो उससे आप ये जान सकते हैं कि स्वादिष्ट कितना हो जाता है, क्योंकि उसमें स्वयं ठाकुर जी का ही मतलब जो उच्चिष्ट जिसको कहते हैं भोग लगता है, तो उच्चिष्ट यानी झूठा बोलना, तो वो जब होता है तो तो उसमें आनंद क्या परमानंद आ जाता है, इतना स्वाद आता है, हमको तो बहुत अच्छा लगता है। और हमारे यहाँ नहीं तो कोई ज़्यादा आप देखते हैं लहसुन प्याज इत्यादि, और ज़्यादा किसी भी प्रकार का मिर्च मसालों का भी यूज नहीं किया जाता है। तो सादा सिंपल जो भोजन रहता है वो ठाकुर जी का प्रसाद लगा, और प्रसाद के बाद इतना स्वादिष्ट होता है कि उसकी जितनी प्रशंसा करें जितनी प्रशंसा करें उतना कम है,
कम होता है। तो बस यहाँ पर मैंने सब्जी को बघार दिया है और ये मटकी जो आप देख रहे हैं ये केवल मैं पचास रुपए की लेकर आई थी और आज से तीन सालों से इसे लगातार यूज़ कर रही हूँ। बिल्कुल पैसा वसूल है। जब भी मेरा मन करता है चूल्हे
उसके अलावा कई लोग वो करते हैं कि भाई आप ये मटकी में कब बनाएंगे, मटकी का आप लोगों के कमेंट आते हैं कि मटकी में कढ़ी कब बनेगी, मटकी में जो है सब्जी कब बनेगी। तो जिस दिन ठाकुर जी की इच्छा होती है उस दिन ये मटकी जो है चूल्हे पे पहुंच जाती है। हम तो प्रयास करते हैं रोज, लेकिन रोज ठाकुर जी की इच्छा नहीं होती, तो जिस दिन ठाकुर जी को इसका प्रसाद पाना होता है उस दिन ही चूल्हे पे जो है स्वतः चल के पहुंच जाती है।
पहुंच जाती है। तो बस यहाँ पर सब्जी उबलने लगी है तो मैंने बारीक बारीक टमाटर काट लिए हैं। बिल्कुल सादा सिंपल मतलब भोजन बनाती हूँ, कोई भी मतलब बहुत ज़्यादा तीखा मिर्च मसाले नहीं डालती और यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। बस मैंने आटा जो है ना नीचे से ही गूंद कर रख ले आई हूँ। जितनी तैयारी मैं नीचे कर सकती हूँ उतनी मैं नीचे से ले करके जो है ना ऊपर ले आती हूँ, क्योंकि बार बार नीचे उतरना चढ़ना फिर वो बहुत ज़्यादा थकावट वाला हो जाता है। काम भी हो जाए और थकावट भी ना हो, इस तरह से जो है ना घर के काम निपटाती हूँ मैं। तो चूल्हे पर जिस दिन खाना बनाती हूँ उस दिन तो मतलब बहुत जल्दी खाना बन जाता है। दोनों टाइम का जो है ना एक साथ ही चूल्हे पर खाना बना देती हूँ, क्योंकि चूल्हे पर थोड़ा थोड़ा खाना जो है ना फिर बनाने में मज़ा भी नहीं आता, एक साथ इकट्ठा बना दो। और यहाँ पर हेरम का जो है ना नाश्ता हो रहा है। ठाकुर जी को भी मैंने दूध का भोग लगा दिया था, तो हेरम को दूध बिस्कुट ही जो है ना सुबह सुबह देती हूँ। अगर कोई नाश्ता वगैरह कुछ बनाती हूँ जैसे पोहा वगैरह तो वो वो खा लेता है, नहीं तो सीधे जो है ना खाना ही जो है ना बन जाता है, यानी भोजन बन जाता है। वो एक हैबिट होती है ना खाना और भोजन, तो वो एक हैबिट पड़ चुकी है। धीरे धीरे कोशिश करूँगी कि भोजन बोलूँ।
क्योंकि शुद्ध देसी जो हमारी भाषा होती है उसको बोलने का आनंद ही कुछ होता है, बस देसी तड़का।
देसी तड़का।
<laughs> तो बस इसमें मैंने टमाटर डाल दिए हैं, थोड़ी देर इसको उबलने रखूँगी और उबलने के बाद जैसे ही टमाटर हल्के से गल जाएंगे उसके बाद इसमें हम डालेंगे धनिया और उसके बाद सेकेंगे गर्मा गर्म रोटियाँ।
और इसमें एक विशेषता आज की एक और रहेगी, जिनको जो है मक्के की वो उसके ज्वार की रोटी, ज्वार जो होते हैं, जो जोड़ई जिसको बोलते हैं और ज्वार भी बोलते हैं, तो ज्वार की जिनको रोटी बनाना नहीं आती वो भी आओ, क्योंकि उसमें जो है परोधन नहीं लगता और वो पानी और हाथ से ही बनती हैं।
बाजरा, हाँ।
तो वो रोटी भी आप देखेंगे। पहले तो अभी बेचारी बहुत धुआं खा रही है, तो आंसू अगर आप देखते हैं तो मैंने एक टॉवल को भी पूरा गीला कर दिया था, इतने आंसू आए थे कि पूरी टॉवल गीली हो गई थी, फिर मैंने सुखा दिया उसको। आपको दिखाऊंगा नहीं क्योंकि फिर अगर दिखा दूंगा तो आप लोग भी फिर वो जो है
फिर बनाओगे नहीं आप
चूल्हे पे भोजन नहीं बनाओगे, इसलिए जो आप देखो मत, आप तो बस ये देखते जाओ कि रो देखो रोटी कितनी सुंदर बन रही है।
रोटी। लेकिन Choolhe Ki Roti ना एक तो स्वादिष्ट बहुत होती है और दूसरी बात जो है ना हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है ऐसे।
तीसरी बात इसमें क्या है कि कल मैंने जो है आठ या दस रोटी खाई थी, मुझे पता ही नहीं चला कि मैं दस रोटी खा गया। और गैस की रोटी जो है ना चार पाँच जाना जाना खपती है, तो पता ही नहीं चलता रोटी इतनी स्वादिष्ट और पाचक भी रहती है, बहुत जल्दी पच भी जाती है, मतलब वो नहीं करती, गैस नहीं बनती, कोई दिक्कत नहीं होती, बहुत अच्छा स्वादिष्ट जो है।
तो मेरा तो पता यही विचार है, अब कोशिश करूंगी कि पूरी सर्दियां जो है ना कम से कम रोटी तो जो है ना इसी तरह चूल्हे पर बनाऊं मैं। एक तो मतलब अच्छी रहती है और हमारे यहाँ लकड़ियाँ भी बहुत ज़्यादा रखी हुई हैं, तो बरसात में जो है ना वो गीली हो जाती हैं। अभी लकड़ियों का काम भी चल रहा है तो बहुत सारी वेस्टेज जो है ना लकड़ियाँ निकलेंगी तो उसका यूज़ भी हो जाएगा और चूल्हे का गर्मा गर्म भोजन भी मिलेगा और अच्छा लगता है। एक औरत के लिए सबसे सुखी बात है कि वो अपने बच्चे और पति के लिए गर्मा गर्म स्वादिष्ट से स्वादिष्ट भोजन बनाए। और मैं ये चीज़ अक्सर अपने पति से, अपने बच्चे से सुनती हूँ कि माँ जैसा खाना कोई नहीं बना सकता, और हर बच्चे के मुंह से आप ये चीज़ सुन लोगे कि हमारी माँ से ज़्यादा अच्छा खाना तो कोई बना ही नहीं सकता। तो ये एक जो है ना माँ के लिए एक बहुत गर्व की बात होती है और मन का
माँ के अंदर भी इस बात को सुन करके पॉजिटिविटी आ जाती है, एनर्जी आ जाती है, वो भी बड़ी प्रसन्न हो जाती है।
बहुत ज़्यादा और और बहुत ज़्यादा मन करता है कि अपने बच्चे के लिए कुछ ना कुछ नया बनाया जाए। तो मेरे बेटे को भी इस तरह से चूल्हे का खाना बहुत अच्छा लगता है,
बेटे के अलावा लड्डू को भी बहुत अच्छा लगता है हमारे को।
बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है।
लड्डू जिस दिन चूल्हे का भोजन बनता है तो लड्डू का मतलब आप जो लड्डू की शक्ल देखेंगे, चेहरा देखेंगे तो बड़ा प्रसन्न रहता है, भाई आए तो कुछ नया आ रहा है, नया आ रहा है।
हम्म। बहुत। बस रोटियां मैंने गेहूं की रोटियां जो है ना मैंने पहले बना ली, उसके बाद जो है ना मेरे पास थोड़ा सा ज्वार का आटा है, तो उसको ज्वार के आटे को एक बात आप ध्यान रखना, पहले से कभी गूंद कर मत रखना। जैसे कि हम गेहूं का आटा पहले से गूंद कर रख देते हैं ना, इस तरह के आटे आपको कभी पहले से गूंद के नहीं रखना है, हल्के गर्म पानी से जो है ना इसको गूंदा जाता है। मैं तो क्या ठंडे पानी से गूंद रही हूँ।
ज्वार, मक्का और बाजरे का जो आटा है उसको तत्काल में गूंदते हुए तत्काल ही उसकी रोटी बनाई जाती है, वो रोटी जो है स्वादिष्ट रहती है।
और मैंने ना बाज ना तो मैंने कभी बाजरे की रोटी बनाई, ना कभी ज्वार की रोटी बनाई, ना कभी मक्के की रोटी बनाई है। बस प्रैक्टिस करने से ऑटोमेटिकली आ गई है। तो आप भी कोशिश कीजिए। और
बाजरे की रोटी पंडित जी ने सिखाई थी इनको बनाना,
हाँ बिल्कुल जी बिल्कुल। तो हाँ और हाँ पंडित जी ने सिखाई थी मेरे को, ठीक है।
तो जोर से बोलो ना जी। हाँ।
तो इस तरह की रोटियाँ जो है ना पन्नी पर काफ़ी सारे लोग पॉलीथिन पर बेलते हैं, लेकिन वो आनंद नहीं आता जो कि आपकी उंगलियों और हाथों से और पानी लगाकर जो बेली जाती है ना मतलब हाथों से जो बनाई जाती है, उसका स्वाद ही कुछ अलग होता है। आप अगर आपको बड़ी बड़ी नहीं आ रही है तो आप कम से कम छोटी छोटी बनाइए, वो बहुत स्वादिष्ट बनती है। इनको आप गुड़ से और मक्खन से खाइए। अगर आपके यहाँ मक्खन नहीं है तो आप घी भी इस पर लगा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। मैंने अपने लड्डू गोपाल को भी जो है ना इसी तरह से भोग लगाया था। तो आज का जो भोजन है ना हमारा इसी तरह से बना और ये 2022 का लास्ट ब्लॉग है। तो अब जो सारे आने वाले ब्लॉग होंगे वो सारे 2023 में आएँगे। तो पूरी सर्दियाँ जो है ना इसी तरह से हम चूल्हे पर ही खाना बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। और आपसे भी कहूँगी कि आपके परिवार को जिस तरह का भोजन पसंद है, देखिए हर किसी की पसंद जो है ना अलग होती है, तो आपके परिवार को जिस तरह का भोजन पसंद है आप भी उन्हें ये भोजन ज़रूर करवाएं। जब तक देखिए हमारे शरीर में सामर्थ्य है, अपने परिवार को खुश रखना जो है ना एक औरत का पूर्ण कर्तव्य होता है। और जो सब्जी बनाने वाली जो मेरी मटकिया है, जहाँ पर इसको मटकिया ही बोलते हैं सभी लोग, तो इसको कैसे साफ़ करते हैं जल्दी से मैं आपको बता दूं। हल्का मैंने गर्म पानी किया है, गर्म पानी इसके अंदर डाल दिया है और इसको दो तीन बार अच्छे से आप वॉश कर दो। इसको साबुन सरफ से इसको नहीं धोया जाता है। अगर आपको ऐसा लग रहा है इसमें ज़्यादा बदबू आ रही है या सब्जी की मतलब ज़्यादा सुगंध इसमें आ रही है, तो आप हल्का सा इसमें बेकिंग, बेकिंग जो सोडा होता है ना वो आप इसमें डाल सकते हैं, बेकिंग पाउडर, सॉरी मैंने सोडा बोल दिया। तो उसको मैं डाल कर जो है ना इसको अच्छे से साफ़ कर दें। बस इसको इसी तरह से साफ़ करने का इसका तरीका होता है, मैं हमेशा ऐसे ही साफ़ करती हूँ। तो दो से तीन बार मैंने इसको धो दिया और उल्टा करके जो है ना इसको रख दिया है। कल इसमें फिर से सोच रही हूँ इसमें कढ़ी बनाऊंगी। और इसके बाद मैंने आसपास का जितना एरिया मेरा गंदा हो गया था उसको पूरा क्लीन किया और बहुत जल्दी फ्री हो जाती हूँ। लोग कहते हैं कि जिस दिन हम चूल्हे पर खाना बनाते हैं उस दिन हमारा पूरा दिन हो जाता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। किसी भी काम को जब आप रेगुलर तरीके से करते हो ना तो उसकी जो है ना आप यूज्ड हो जाते हो, फिर बहुत जल्दी आप फ्री हो जाते हो। और आज मेरा दोनों टाइम का खाना बन गया था और अभी शायद बारह साढ़े बारह बजे का टाइम होगा, मैंने एक्चुअली मैं घड़ी नहीं देखी है। तो बस इस समय जो है ना मैं फ्री हो जाती हूँ। सारा कचरा मैंने एक तरफ किया और इसको फेंक दिया। और छत पर जब भी झाड़ू लगाती हूँ हवा की दिशा को देखकर झाड़ू लगाती हूँ, जिस दिशा में हवा चलती है उसी दिशा में जो है ना मैं झाड़ू लगा लेती हूँ। देखिए मैं चूल्हे पर खाना बनाती हूँ फिर भी जो है ना बहुत जल्दी फ्री हो जाती हूँ, क्योंकि ये सारे कामों की मैं हो चुकी हूँ यूज़ टू और बड़ा आनंद आता है, अच्छा लगता है। साढ़े बारह बजे तक हो गई थी फ्री, उसके बाद झाड़ू वगैरह लगाया, सारा कचरा वगैरह फेंका, क्योंकि जिस जगह हम खाना बनाते हैं उस जगह साफ़ सफाई का ध्यान भी हमें रखना चाहिए। अगर ये मिट्टी वाला चूल्हा होता तो उस पर चौका वगैरह लगाया जाता है। जब मेरे पास होगा तो मैं आपको लगा कर दिखाऊंगी किस तरह से लगा लगाया जाता है। वो भी मेरा वन और फेवरेट काम है, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। देखिए आप कितने भी मॉडर्न हो जाइए, लेकिन अपनी एक देसी परंपरा से, देसी चीज़ों से जुड़े रहने की एक अलग ही महक और खुशबू होती है, उसे जीने में बड़ा आनंद आता है। और हमारा जो शरीर है ना उस चीज़ को बहुत अच्छे से मतलब पॉजिटिविटी जो है ना लेता है और हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है। तो इसको कचड़े को भर दिया है मैंने, एक छोटी सी प्लेट रखी हुई है छत पर, छोटा सा जो काम आने वाली छोटी छोटी चीज़ें जो है ना मैं रख देती हूँ, ताकि जब भी मुझे ज़रूरत पड़े तो फटाफट से मैं ले लूँ और मुझे बार बार जो है ना नीचे ना भागना पड़े, क्योंकि मेरी अब जो है ना ये सारी चीज़ें बस की नहीं रह जाती हैं। खाना वगैरह सारा मैंने नीचे रख दिया है, कुछ पंडित जी ने मेरी हेल्प कर दी, कुछ हीरम ने मेरी हेल्प कर दी, तो इस तरह से जो है ना मेरा काम जल्दी जल्दी निपट जाता है। बर्तन भी थोड़े से बर्तन निकले थे, सारे बर्तन जो है ना मैंने छत पर ही साफ़ कर लिए और ये तवा भी जो है ना मैंने नीचे का जो तला होता है ना उसको मैं नहीं साफ़ करती, केवल जो ऊपर ऊपर का हिस्सा है उसे साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि कल फिर से खाना बनेगा तो फिर नीचा नीचे जो कालापन लग जाता है ना उसको साफ़ करने का कोई मतलब नहीं बनता। अगर आप साफ़ करना चाहते हैं तो साफ़ कर सकते हैं, मैं नहीं करती, मैं केवल ऊपर ऊपर के तले को अच्छे से घिस लेती हूँ, अच्छे से उसको साफ़ कर लेती हूँ। बस इस तरह से जो है ना मेरा काम निपट गया। मिलेंगे आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार मिलता है। आप सबके प्यार को देखकर अपने आप को जो है ना हम बहुत भाग्यशाली जो है ना अनुभव करते हैं, बहुत अच्छा लगता है।
एक बहुत अच्छी एनर्जी जो है आती है आप सब लोगों के अच्छे कमेंट, सुंदर कमेंट आते हैं तो उसको भी देख करके लगता है कि सकारात्मकता जो है एक जागृत होती है कि भाई चलो किसी ने कुछ कहा अच्छा लगा, तो नए नए सुझाव भी आते हैं, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। इसलिए जो
और आने वाले साल में जो है ना आप लोगों के लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियो जो है ना हम लेकर आएँगे, लेकिन सही समय पर लेकर आएँगे। आप लोग बोलते हो दीदी इसका वीडियो बना लो,
ये ये आप जो देख रहे हैं ना, ये सूख रहा है, ये जो है बाजरा है, तो इसको भी धोया था कल और धो करके इसको सुखाया है, सूख रहा है भी, ये सब सूख जाएगा तो इसके बाद इसके इसको आटा बनवा करके यानी पिसवा करके जो है फिर इसकी रोटियां भी आप देखेंगे बनते हुए।
और नए नए वीडियो जो है ना हम समय समय पर अपलोड करेंगे। जब सही शुभ मुहूर्त होंगे उसी समय पर अपलोड करेंगे, ताकि आप उस कार्य को शुभ मुहूर्त पर ही कर पाएँ। मिलेंगे आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री राधे मित्रों, राधे राधे।